हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग? तो आज हम लोग शुरू करेंगे नोमेनक्लेचर अगेन, बट कौन सा फंक्शनल ग्रुप गेस कर सकते हो? हाँ, यस, एल्डिहाइड। आज हम करेंगे कार्बोक्सिलिक ACID और AMIDE और ACYL CHLORIDE के हम आईयूपैक पढ़ने वाले हैं। तो ध्यान से देखो बच्चा, वही कहानी पुरानी है नोमेनक्लेचर, जिसमें हम IUPAC करने जा रहे हैं, जिनमें ये तीन चीजों का बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये पार्ट, प्रीफिक्स, वर्ड रूट और सफिक्स। ये तो पता ही है, काफी चीजें। जो भी बच्चा अगर तुम्हारे को आईयूपैक अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, तो देखो प्लेलिस्ट में जाओगे तो सब सीक्वेंस वाइज में डालते जा रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि स्ट्रांग होते जाए तुम्हारा IUPAC, ठीक है। तो बच्चा आज वही कहानी है, पी डब्ल्यू एस के बाद यहाँ पे ये फंक्शनल ग्रुप का चार्ट है, तो जिसमें आज हम करने वाले हैं एल्डिहाइड। ध्यान देना, एल्डिहाइड, फिर एक हम लेंगे कार्बोक्सिलिक ACID और उसके बाद ACYL HALIDE और एक है AMIDE, राइट। तो तुम देख रहे हो बच्चा, ये क्लास ऑफ कंपाउंड एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप होता है CHO। देखो सबसे पहले तो बच्चा, पहली बात तो मैं बता देता हूं क्लियर टू क्लियर कि बच्चों को पता होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप का नॉलेज होना बहुत जरूरी है, समझ रहे हो। तो ये देखो, ये CHO है, एल्डिहाइड, ये क्या है, कार्बोक्सिलिक ACID है, समझ रहे हो ना बात को, हाँ या ना। और ये है COX। तो देखो ये COH, जैसे ये CHO है तो ये CHO दिया है, तो इसे बेटर है कि इसको इस तरह से लिखा जाए, C double bond O dash H, समझ रहे हो। और उसी तरह से कार्बोक्सिलिक दिया है COH, तो हम इसे इस तरह से लिख देते हैं C double bond O dash OH, आया ना। तो ये काफी बेटर है कंपेयर टू दिस। बात तो एक ही है, COOH लिखो चाहे C double bond O dash OH लिख दो, समझ रहे हो ना बात को। बट पहचानने बहुत जरूरी है कि तुम्हें पहचान में बोलते हैं ना फंक्शनल ग्रुप आइडेंटिफाई करने आना चाहिए, समझ रहे हो। यहीं पे बच्चे ना गड़बड़ कर जाते हैं। देखो डेली डेली एक फंक्शनल ग्रुप याद करोगे ना तो ये कुछ 18 टू 20 रहेगा, राइट। और बेटर है कि एक दिन में एक नेम, एक स्ट्रक्चर और एक सफिक्स और एक प्रीफिक्स, एक फंक्शनल ग्रुप डेली याद करो। जितना स्ट्रांग तुम्हारा बच्चा फंक्शनल ग्रुप, स्ट्रक्चर, राइट, और उसका सफिक्स प्रीफिक्स, तो तुम्हें नोमेनक्लेचर के लिए काफी ये पार्ट इजी रहेगा। मेरी बात समझ रहे हो ना, आया ना। तो बच्चा COH के बाद है ACYL CHLORIDE, जो C double bond O COX लिखा है, बट मैं इसको इस तरह से लिख देता हूं C double bond O dash X है। क्या है, X। X के जगह पे तुम क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ले सकते हो। और उसी तरह से AMIDE, तो AMIDE में हम 1 डिग्री AMIDE करेंगे आज। क्या करेंगे, 1 डिग्री AMIDE। तो बच्चा ध्यान से देख लो, इसमें इनका कुछ सफिक्स भी है, जैसे एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड का सफिक्स क्या है, अल है। क्या है बच्चा, अल। समझ रहे हो मेरी बात को, एल्डिहाइड का सफिक्स है अल।
और उसी तरह से कार्बोक्सिलिक ACID में जाएंगे तो उसका सफिक्स होता है ओइक ACID. क्या होता है? ओइक। और अगर ACYL HALIDE में जाओगे तो यहाँ पे होता है ऑयल, ऑयल हैलाइड। अगर सीएल रहा तो ऑयल क्लोराइड हो जाएगा, बीआर होगा तो ऑयल ब्रोमाइड। और उसी तरह से AMIDE में जाएंगे तो ये तो सबसे आसान है, AMIDE का AMIDE ही रहेगा, समझ रहे हो ना। तो देखो मैंने बोला ना, जितना अच्छी तरह से तुम्हें फंक्शनल ग्रुप पहचानने आएगा और उसका नेम पता होगा और साथ में सफिक्स और प्रीफिक्स, तुम्हारी कहानी समझ लेना ऑर्गेनिक के साथ जो कनेक्टिविटी है ना, सब कनेक्ट होने लगेगा, एकदम अच्छा लगने लगेगा, राइट, समझ हो ना। धीरे धीरे हो जाएगा, समझ हो ना, क्या ऑर्गेनिक से प्यार हो जाएगा बच्चा, राइट। तो बच्चा इसलिए मैं बोलता हूँ फंक्शनल ग्रुप याद किया करो, डेली डेली एक एक लिख लिख के प्रैक्टिस करो, जब भी फ्री टाइम रहे तो देखो 18 टू 20 फंक्शनल ग्रुप है, इजीली याद हो जाएंगे अगर उसको चाहो तो याद करने के लिए। और पहले के वीडियोस में मैंने देखो अच्छे अच्छे आइडियाज भी दिया है, फंक्शनल ग्रुप को याद रखने का ट्रिक भी बताया है, समझ रहे हो ना मेरी बात। चलो तो अब आगे जाते हैं, हम कहानी आगे बढ़ाते हैं बच्चा। तो देखो एल्डिहाइड वही सफिक्स अल, कार्बोक्सिलिक ACID वही ओइक ACID, ACYL CHLORIDE वही ऑयल क्लोराइड है, और AMIDE क्या है, वही AMIDE है। ये मैंने सफिक्स लिख के रखा है, बट तुम्हें पहचानने आना चाहिए एल्डिहाइड कैसा होता है, C H O, carboxylic C O O H, और ACYL CHLORIDE C O X, और AMIDE C double bond O dash N H two होता है। देख लो यहाँ पे ये, ये बच्चा C O N H two देख रहे हो ना यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ C double bond O dash N H two, yes, and this is called बच्चा AMIDE. क्या है ये? AMIDE. चलो एग्जाम्पल लेते हैं और मजा आएगा बच्चा, ठीक है। ये तुम्हारे सामने पहला एग्जाम्पल, ठीक है। तो देखो मैं बहुत काफी बेसिक के साथ जा रहा हूं, तुम्हें भी मजा आएगा बच्चा, ध्यान देना। तो बच्चा यहाँ पे हम पहला एग्जाम्पल लेने जा रहे हैं। देखो क्या मुझे बता सकते हो इस, ये पहले तो पहचानना है तुम्हें कौन सा फंक्शनल ग्रुप है। देखने से तो सर यही लग रहा है ये C double bond O H H left right है, और ये अभी पे भी C double bond O dash और यहाँ पे एच है, आया ना। और फिर यहाँ पे भी C double bond O H, वही सेम फंक्शनल ग्रुप है। This is the type of what, homologous series. क्या है बच्चा? होमोलॉगस सीरीज। तो एक एक कार्बन का चेन क्या होता जा रहा है, इसमें बढ़ते जा रहा है। तुम देखोगे अगर यहाँ पे तो एक कार्बन है बच्चों, कितना कार्बन है, वन। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे वन कार्बन, मैं कलर चेंज कर देता हूं, ज्यादा बेटर होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे कार्बन कितना है, वन, यहाँ पे वन कार्बन, टू कार्बन, यहाँ पे वन, ये टू, और ये क्या है बच्चों, थ्री है, और यहाँ पे भी वन, ये टू और ये थ्री, और ये क्या है बच्चा, फोर। देखो एक एक कार्बन का लेंथ बढ़ते जा रहा है, टॉप टू बॉटम, समझ रहे हो मेरी बात को।
बट एक चीज कॉमन है, देखो मैंने येलो कलर में लिखा है उसे, आया ना, C double bond O dash H, ये भी C double bond O dash H है, ये भी C double bond O dash H और ये भी C double bond O H, right. जब भी तुम नंबरिंग करोगे, इसका IUPAC लिखोगे इस कंपाउंड का, तो ये सीओ को जो बोला जाता है ना, ये सी डबल बॉन्ड ओ है ना बच्चा, ये एक कार्बोनिल ग्रुप है। क्या है ये? कार्बोनिल ग्रुप है। क्या है ये? कार्बोनिल। तो ये काफी फंक्शनल ग्रुप में प्रेजेंट होता है, like aldehyde, ketone, carboxylic acid, acyl chloride, amide, acid anhydride, काफी जगह पे ये तुम्हें देखने को मिलेगा, जिसमें सीओ ग्रुप क्या होगा? कॉमन होगा। This is a carbonyl group बच्चा। क्या है ये? कार्बोनिल ग्रुप। ध्यान देना बच्चा। तो देखो ये सी डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पे भी सी डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, बट एक एक कार्बन का लेंथ क्या होता जा रहा है बच्चा? बढ़ते जा रहा है, right. And this is a type of what? Homologous series बच्चा। क्या है ये? Homologous series. तो देखो मैं यहाँ पे इसे रब कर देता हूं, ये लो। अब हम पहला एग्जाम्पल का नेमिंग लिखने जा रहे हैं। तो वन कार्बन, वही कहानी पुरानी है, P W S. P W S मतलब समझ गए ना, हाँ या ना? पनीर, पी बदले तो पनीर प्रीफिक्स, डब्ल्यू बोले तो वर्ड रूट, हाँ या ना, और एस बोले तो क्या है? सफिक्स। बस इसी रूल को फॉलो करते जाओ, राइट। पहले के भी वीडियोस में मैंने यही यूज किया है, हाँ या ना, अल्कोहल, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे एक कार्बन को हम वर्ड रूट क्या देंगे? मैथ देंगे, क्योंकि इसमें कोई प्रीफिक्स तो है नहीं। तो इसका वर्ड रूट क्या होगा बच्चों? क्या होगा? वन कार्बन है इसमें, देखो ध्यान से, वन मैथ हो जाएगा। और फिर सिंगल बॉन्ड है यहाँ पे, एन लगेगा, बट यहाँ पे एन का ई होता है बच्चा, क्या होता है? ई। बट बात यह है कि यहाँ पे ए, ए, ई, आई, ओ, यू और ये वाई, ये लेटर जरा ध्यान में रखना, समझ रहे हैं मेरी बात को। अब यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे मैं अगर बात करूं बच्चा, ये मीथेन है, क्या है ये? मीथेन, राइट। मैथ लिख के यहाँ पे क्या लगा दूंगा? एन लगा दूंगा, राइट। और उसके बाद ये पता चल गया मुझे ये C double bond O H क्या है? एल्डिहाइड है। और एल्डिहाइड का क्या होता है सफिक्स? अल होता है। क्या होता है? अल। तो मैं इसके आगे बच्चा क्या लगा दूंगा? अल लगा दूंगा। क्या लगा दूंगा? अल। तो मीथेन और यहाँ पे क्या हो गया? अल हो गया ये। तो इसे हम बोलेंगे मिथेनल। बट, बट बच्चा क्या है ना, ये जो एन है ना, ये सफिक्स वन है। ये एन जो है ना, ये क्या है बच्चा? सफिक्स वन। और ये क्या है? सफिक्स टू है। क्या है? सफिक्स टू। ये फंक्शनल ग्रुप है। क्या है? फंक्शनल ग्रुप। देखना चाहोगे? ये देखो, ये देखो, सिखा है पहले बच्चा, राइट।
ये देखो यहाँ पे ये प्रीफिक्स टू, ये प्रीफिक्स वन, हाँ या ना, वर्ड रूट, फिर यहाँ पे सफिक्स वन और ये क्या है, सफिक्स टू। सफिक्स टू क्या होता है बच्चा, फंक्शनल ग्रुप होता है, और सफिक्स वन क्या होता है, type of carbon atoms. Carbon carbon single bond दिखा तो एन लगेगा, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दिखा तो इन लगेगा, और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड रहा तो बच्चा आइन लगेगा। But carbon carbon double bond नहीं है कोई भी कंपाउंड में, सीओ के बीच में डबल बॉन्ड है, ध्यान देना बच्चा। यहाँ पे, यहाँ पे तुम अगर देखोगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड है, बट कार्बन कार्बन के बीच में नहीं है। किसके बीच में है, सी और ओ के बीच में। तो भी हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, एन। अब यहाँ पे मजे की बात यह है बच्चा कि मजे की बात यह है, ध्यान देना, यहाँ पे ये जो सफिक्स वन है ना, तो सफिक्स वन का last letter E, last letter क्या है, ई, देख रहे हो यहाँ पे, और सफिक्स टू का फर्स्ट लेटर ए, देखो A, suffix one E last letter, देखो ये ई रिपीट हो गया यहाँ पे, हाँ या ना, और सफिक्स टू का ए, ये वाला लेटर, ये भी रिपीट हो गया, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। समझ रहे हो मेरी बात को? क्या होगा कि सफिक्स वन का लास्ट लेटर और सफिक्स टू का अगर फर्स्ट लेटर, ये वाले लेटर में अगर ये देखो ए ई आई ओ यू वाई, अगर ये रिपीट हो रहा है तो एक को क्या होना पड़ेगा बाहर, और बाहर कौन होगा, सफिक्स वन का लास्ट लेटर ई, और ई से वो हो जाएगा एलिमिनेट। क्या हो जाएगा बच्चा, ई से एलिमिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इस ई को क्या करेंगे, एलिमिनेट कर देंगे, आउट कर देंगे, राइट, रिमूव कर देंगे। तो इसका सीधा सीधा आंसर क्या आएगा, मीथेन। क्या आएगा बच्चा, मीथेन नल। क्या बन गया बच्चा, मीथेनल। अब ये क्यों बना मीथेनल, क्योंकि इस कंपाउंड के अंदर कार्बन एक ही है, समझ रहे हो मेरी बात। उसी तरह से यहाँ पे अगर सेकंड में जाएँगे, सेकंड एग्जांपल, तो एक कार्बन दो कार्बन और उसका है इथेन, और वहाँ पे भी ई को हम आउट कर देंगे, एलिमिनेट, और सफिक्स लगा देंगे यहाँ पे क्या, अल, ये बन गया इथेनल। उसी तरह से एक दो तीन कार्बन है तो यहाँ पे भी तीन है, और ये प्रोपेन, और यहाँ पे भी क्या होगा, ई आउट होके अल, राइट। क्यों भाई, क्यों अल आ रहा है, क्योंकि C double bond O H है ना, तो ये क्या है, एल्डिहाइड है, और एल्डिहाइड का सफिक्स क्या होता है बच्चा, अल होता है, अल। तो ये बन गया प्रोपेनल, काफी आसान ना बच्चा। और उसी तरह से एक दो तीन चार, तो ये क्या हो गया बच्चा, ब्यूटेनल। क्या हो गया, ब्यूटेनल। कार्बन कार्बन बढ़ाते जाओ तो पेंटेनल, हेक्सेनल, राइट। इस तरह से चेन बढ़ते जाएगा, इस तरह से ये इसका IUPAC नेम है बच्चा, IUPAC। तो इसे मिथेनल बोलते हैं, इसे इथेनल बोलते हैं, इसे प्रोपेनल और इसे ब्यूटेनल। देखो सब कुछ कहानी इस तरह से ही जाती है, खाली रूल को तुम्हें फॉलो करना है बच्चा, समझ रहे हो ना। तो देखो तुम्हारे को पता होना चाहिए कि कौन सा फंक्शनल ग्रुप है ये। तो सीओ के बगल में अगर एच है तो वो सीधा सीधा क्या है, एल्डिहाइड है। क्या है, एल्डिहाइड। और एल्डिहाइड के नाम में ही छुपा हुआ है। अगर एल्डिहाइड है बच्चा, देख रहे हो ना एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइड में ही ये देखो जो एल्डिहाइड का सफिक्स होता है ना अल होता है, यही नाम में ही एल्डिहाइड में अल छुपा हुआ है। देखा कितना आसान हो गया बच्चा। तो ये इसका नेमिंग है, राइट, इसका नेमिंग है। तो बच्चा अब नेक्स्ट है कार्बोक्सिलिक ACID, समझ रहे हो ना। सेम एल्डिहाइड अभी हमने जो किया ना, राइट, एल्डिहाइड देखो मैंने क्या बोला कि फंक्शनल ग्रुप पहचानो, समझ रहे हो ना, आया ना। तो एल्डिहाइड में क्या था, C double bond O dash S था। तो यहाँ पे देखो बच्चा C double bond O dash H के आगे क्या है, एक ओ है, ओ एच, समझ रहे हो। ये कार्बोक्सिलिक का फंक्शनल ग्रुप है, C double bond O dash O H, आया ना। तो कार्बोक्सिलिक का सफिक्स क्या होता है बच्चा, O I C, acid, oic acid होता है। क्या होता है बच्चा, ओइक ACID है। देखो ओइक ACID आया ना। तो कार्बोक्सिलिक ACID को स्ट्रक्चर को हम पहचानेंगे। तो देखो ये कार्बोक्सिलिक ACID है सीओएच, तो C double bond O dash O H है, और उसका सफिक्स क्या होता है, ओइक ACID होता है। देखा कितना आसान है बच्चा, कुछ नहीं, देखो वही कहानी पुरानी चल रही है, राइट। बस तुम्हें कार्बन काउंट करने आना चाहिए, कार्बन के साथ उसका वर्ड रूट लिखने आना चाहिए। तो एक कार्बन इस चेन के अंदर देख रहे हो ना, ये वन कार्बन आया ना, और एक कार्बन का वर्ड रूट होता है मैथ, राइट, और मैथ पता है ना बच्चा, और दो कार्बन का वर्ड रूट होता है इथ, और three is a prop but pent hex, आया ना, सब सिखाया हुआ है बच्चा, राइट। तो यहाँ पे एन लगेगा मीथेन, और वापस से वही कहानी है, मीथेन में ई आएगा और इसका सफिक्स ओइक है, तो ई के ई को क्या होना पड़ेगा, एलिमिनेट होना पड़ेगा। तो मैं पहले से करके रख देता हूँ, राइट, कर दिया हूं मैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओइक ACID, क्या लिखेंगे बच्चा, ओइक ACID. ये बन गया मिथेनोइक ACID. इसी तरह से इसमें भी दो कार्बन है बच्चों, एक कार्बन और ये दो कार्बन है, वन एंड टू, हाँ या ना। तो इसे हम लिखेंगे इथेन, और इथेन के बाद यहाँ पे लगा दो ओइक ACID, इथेनोइक ACID. देखा बन गया ना, कितना आसान ना बच्चा। अरे वाह सर हमको तो आ गया, राइट। सीधी बात है बच्चा, आ ही जाएगा अगर तुम्हें फंक्शनल ग्रुप, तुम्हें सफिक्स, तुम्हें स्ट्रक्चर है ना, ये सब पहचानने आ गया ना बच्चा, तो बहुत आसान हो जाता है। और जैसे IUPAC आ जाता है ना, राज की बात बता रहा हूं मैं, क्या बता रहा हूं मैं, राज की बात, ध्यान देना बच्चा। जिससे अगर IUPAC आ गया, फंक्शनल ग्रुप पहचानने आ गया, तो उसे ऑर्गेनिक Chemistry है ना और अच्छा लगने लगेगा। ये मेरी बात याद रखना। तो बच्चा अब तो थर्ड तुम ट्राई कर सकते हो, one carbon, two carbon, three carbon. अब बोलोगे सर हर बार आप नंबरिंग यहीं से क्यों कर रहे हो, सीओ को, सीओ के कार्बोनिल को ही कार्बन से नंबरिंग क्यों कर रहे हैं? तो ये बात याद रख लेना बच्चा कि ये कार्बोनिल जो कार्बन है ना, राइट, कार्बोनिल का कार्बन ये जहाँ पे आ जाते हैं तो लाइन वहीं से शुरू होता है। समझ रहे हो ना बच्चा, क्या बोला? ये कार्बोनिल भाई साहब जहाँ पे आ जाएँगे तो लाइन वहीं से शुरू होता है, मतलब नंबर, नंबर वहीं से शुरू होता है। तो ये नंबर वन, यहाँ पे ये नंबर वन और ये टू हो जाएगा। यहाँ पे भी बच्चा ये वन है, ये टू है और ये क्या है, थ्री है। और थ्री कार्बन का वर्ड रूट क्या होता है, प्रोप, और ये एन, और एन के बाद तो पता ही है सी डबल बॉन्ड ओ एच है। तो यहाँ पे हम लगा देते हैं ओइक, क्या लगाएँगे बच्चा, ACID. और यहाँ पे भी लास्ट ब्यूटेन, तो यहाँ पे भी एक दो तीन चार कार्बन, कहानी वही पुरानी है बब्बा, ब्यूटे, ब्यूटेनॉइक, क्या लिखेंगे बच्चा, ब्यूटेनॉइक ACID. देखा कितना इजी हो गया, आया ना। तो इस तरह से देखो मैंने एक एल्डिहाइड कनेक्ट कर दिया, ये हो गया कार्बोक्सिलिक ACID. तो बच्चा पहचानने आना चाहिए तुम्हें फंक्शनल ग्रुप, आया ना, समझ रहे हो मेरी बात को? फंक्शनल ग्रुप अगर पहचान गए, उसका सफिक्स पता है, तो सीधा सीधा रूल को फॉलो कर लो। वही कौन सा रूल, पी डब्ल्यू एस, आया ना, पनीर वाली सब्जी बचा, काफी आसान हो जाता है, समझ रहे हो ना। अभी तक तो मैं देखो खाली वर्ड रूट और सफिक्स वाला ही एग्जांपल दे रहा हूं, मैंने अभी इस कंपाउंड में कहीं पे भी प्रीफिक्स यूज नहीं किया, दूँगा अभी मैं थोड़ी देर में। पहले ये छोटे छोटे बेसिक चीजें है ना, अच्छी तरह से कनेक्ट करो, दिल से कनेक्ट हो जाओ, तुम्हें अच्छा लगने लगेगा, समझ रहे हो। तो चलो, तो यहाँ पे अब ये नेक्स्ट हम करने जा रहे हैं। एक तो हमने ये कंप्लीट कर लिया, क्या कंप्लीट कर लिया बच्चा, एल्डिहाइड कर लिया, हाँ या ना। एक हमने क्या कंप्लीट कर लिया, कार्बोक्सिलिक ACID. अब हम करने जा रहे हैं AMIDE, और लास्ट में हम करेंगे ACYL CHLORIDE. तो पहले AMIDE को कनेक्ट कर लेते हैं। AMIDE का सफिक्स बच्चा AMIDE ही है, सबसे इजी, हाँ या ना। एल्डिहाइड का सफिक्स चालू होता है, कार्बोक्सिलिक का ओ आई सी ACID, ओइक ACID, और यहाँ पे AMIDE का जो सफिक्स होता है वो AMIDE है। ये तो बहुत आसान है सर, हाँ तो बहुत आसान है। देखो ये S C double bond O N H two, right बच्चा वो गाना सुना है, अरे मुझे पहचानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन, आया ना, सुना है ना ये गाना बच्चा, यस और नो? हाँ, आगे की कड़ी जोड़ देता हूँ, मैं हूँ डॉन, मैं हूँ डॉन, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ डॉन, राइट। तो देखो बच्चा डॉन बोले तो यहाँ पे क्या है, फंक्शनल ग्रुप। क्या है, फंक्शनल ग्रुप। तुम्हें पहचानने आना चाहिए, मैं बोल रहा हूं ना, जितना अच्छी तरह से तुम फंक्शनल ग्रुप का आइडेंटिफाई कर लोगे और उसके स्ट्रक्चर को और उसके सफिक्स को लिख लोगे तो तुम्हारे लिए ये IUPAC काफी आसान हो जाएगा, समझ रहे हो ना? हाँ तो बच्चा ये AMIDE है, वही कहानी, एक कार्बन है भाई, हाँ या ना? तो हम लिखेंगे मीथेन, हाँ या ना? तो मैथ लिख के यहाँ पे वर्ड रूट लगा दिया, वर्ड रूट के बाद यहाँ पे क्या आ गया, सफिक्स वन आ गया, यस और नो? और एन का वही ई आएगा बच्चे यहाँ पे, राइट? बट ई तो आ गया, राइट, इथेन है, मीथेन, राइट? तो मैथ और एन, बट AMIDE तो मैंने यहाँ पे थोड़ी देर पहले लिखाया था ए ई आई ओ यू और ये क्या है, वाई, हाँ या ना बच्चा, वाई। तो देखो ई के बाद इसमें क्या आ रहा है, AMIDE के, AMIDE में अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे भी क्या है बच्चा, ए है, क्या है, ए। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, क्या ई, सफिक्स वन का ई को आउट होना पड़ेगा, एलिमिनेट होना पड़ेगा। तो ये ई क्या हो जाएगा बच्चा, एलिमिनेट। क्यों? ई और ए वापस से ये लेटर रिपीट नहीं हो सकता है बच्चा, आया ना? तो सीधा सीधा मीथेन, और मीथेन के आगे हम क्या ऐड कर देंगे, क्या ऐड कर देंगे बच्चू, क्या ऐड कर देंगे, AMIDE, आया ना? मीथेन AMIDE, यस, आया ना? यहाँ पे एक कार्बन, ये दो कार्बन है, तो यहाँ पे लिखेंगे इथेन AMIDE, वही कहानी, ई आउट हो जाएगा बच्चा। यहाँ पे भी one carbon, two carbon, three carbon, numbering वहीं से होगा जहां पे सीओ है। तो बोलते हैं ना जहां पे ये खड़े हो जाए भाई साहब, लाइन वहीं से शुरू होता है। तो इसे हम बोलेंगे प्रोपेन, क्या बोलेंगे, प्रोपेन AMIDE, आया ना? प्रोपेन वन AMIDE भी लिख सकते हो बच्चा, समझ हो ना मेरी बात? जैसे कि देखो प्रोपेन AMIDE, जैसे कि अगर हम प्रीवियस वाले में जाए तो प्रोपेन वन ऑइक ACID भी चलेगा, right, propane one oic ACID. अगर मैं यहाँ पे अगर इसका नेमिंग लिखूं तो ये प्रोपेन वन AMIDE भी चलेगा बच्चा, राइट, ये भी चलेगा। हाँ, दोनों के दोनों राइट है, बट ज्यादा करके बुक में यही सब एग्जांपल ज्यादा देखने को मिलेगा, propanoic ACID, ethanoic ACID, right. तो वन नंबरिंग कर भी देंगे अगर फर्स्ट नंबर पे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल करेक्ट है। एक्चुअल में देखा जाए तो ये आना चाहिए, बट मोस्टली बुक में ये दोनों चीजें दिया हुआ है, ये ज्यादा करके चलता है मार्केट में, समझ हो ना? तो प्रोपेन AMIDE, और यहाँ पे भी ब्यूटेन क्या लिख दोगे, AMIDE, और इसी को लिखना चाहो तो ब्यूटेन वन AMIDE भी कर सकते हो। तो उसी तरह से ब्यूटेन वन ऑइक ACID आया ना, ब्यूटेन वन AMIDE, तो वो ब्यूटेनॉइक ACID लिखा है यहाँ पे, मैंने क्या लिख दिया, ब्यूटेन AMIDE, समझ रहे हो ना बच्चा, आया ना, इजी हो रहा है ना? देखा हमने कितने फंक्शनल ग्रुप को कनेक्ट कर लिया बच्चा। यहाँ पे एक देखो एल्डिहाइड का अल आ गया, एक ओइक ACID आ गया कार्बोक्सिलिक, और एक AMIDE का क्या आ गया, AMIDE, यस और नो? देखा स्टोरी कितना इजी होते जा रहा है बच्चा। अब नेक्स्ट हम जाएंगे, पता ही है तुम्हें, हाँ या ना, पता ही है ना कहाँ जाने वाले, राइट। तो बच्चा इसमें देख रहे हो ना काफी ये कॉन्सेप्ट इजी होते जा रहा है। हाँ सर हमें अब तो आने लगा है, समझ में आने लगा है, राइट। बस बच्चा हर एक चीज नोट करते जाओ।
अब आगे जो है वो है ACYL हैलाइड, हाँ या ना। मैंने हैलाइड की जगह पे बच्चा सीएल ले लिया है, क्या ले लिया है, सीएल। और तुम्हें पता ही है इसका सफिक्स क्या है, oil, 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 समझ रहे हो ना। और सीएल रहेगा तो क्या लगा दोगे, क्लोराइड लगा दोगे। और बीआर रहेगा तो क्या लगा दोगे, bromide, oil bromide, oil chloride, आया ना। तो जरा करके मार्केट में ऑयल क्लोराइड ज्यादा चलता है, राइट। तो बच्चा यहाँ पे भी वही कार्बन एक है, पुरानी कहानी है, इसमें भी ओ है, ए ई आई ओ यू वाई, आया ना, ए ई आई ओ यू वाई। तो अगर मैं यहाँ पे ई लिख रहा हूँ, राइट, मीथेन, हाँ या ना, मैथ वर्ड रूट लगाया, वन कार्बन, एन लगा दिया, इथेन मतलब मीथेन। तो यहाँ पे ई के बाद क्या आ रहा है, इसका सफिक्स क्या है, सीओ के बगल में सीएल। ए बच्चा सीओ के बगल में अगर एच रहा तो एल्डिहाइड, सीओ के बगल में अगर OH रहा तो कार्बोक्सिलिक ACID, सीओ मतलब कार्बोनिल ग्रुप, सीओ के बगल में NH2 रहा तो AMIDE हो गया, और सीओ के बगल में सीएल रहा तो ये क्या हो गया, ACYL CHLORIDE हो गया। समझ रहे हो ना, कितना आसान है, राइट। तो बच्चा यहाँ पे ई, ई तो है, ई के बाद इसका अगर सफिक्स की बात करें तो इसमें खुद ही क्या आ रहा है, ओ की एंट्री हो रही है, आया ना, बराबर। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ई को हमें आउट करना पड़ेगा, इसके ई को हमें आउट करना पड़ेगा। और यहाँ पे एक कार्बन, वही कहानी पुरानी, तो मीथेन, अब ये सीएल है भाई, ये कार्बन नहीं है, मैं पहले बता रहा हूँ, सीएल क्लोरीन है, क्या है, सीएल है, समझ रहे हो ना, आया ना। नहीं तो इसको कार्बन मत काउंट कर लेना। हाँ सर हमें पता है ये सीएल है, ये कार्बन नहीं है। हाँ चलो अच्छी बात है, वेरी गुड, पता है तो। हाँ <laughs> तो यहाँ पे क्या हो गया बच्चा, मीथेन, और यहाँ पे क्या लगा दोगे, वही ई को एलिमिनेट कर दो, आउट कर दो। और यहाँ पे ऑयल क्या लगाओगे, ऑयल क्लोराइड, क्या लगाओगे, ऑयल क्लोराइड, मिथेनॉइल क्लोराइड हो गया बच्चा। अब यहाँ पे सेकंड में अगर जाएँगे तो सेकंड में भी वही वापस से कहानी वही पुरानी है भाई, आया ना। तो यहाँ पे एक कार्बन था, यहाँ पे दो कार्बन है, तो हम इसे लिखेंगे इथेनॉइल, क्या लिखेंगे, इथेनॉइल क्लोराइड, क्या लिखेंगे बच्चा, इथेनॉइल क्लोराइड, आया ना। और यहाँ पे एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन है, तो हम इसे लिखेंगे प्रोपेनॉइल, क्या लिखेंगे बच्चों, प्रोपेनॉइल क्लोराइड। और चाहो तो प्रोपेन वन ऑयल क्लोराइड भी लिख सकते हो, propane right one oil chloride, ये भी लिख सकते हो बच्चा। और यहाँ पे एक कार्बन, ये दो कार्बन, ये थ्री कार्बन, और ये क्या है, फोर, आया ना। तो इसे लिखेंगे ब्यूटेन नॉइल क्लोराइड, आया ना।
देखा कितना आसान है ना, कितना इजी वे में समझ में आ गया। मतलब इसको बोलते हैं एक तीर से दो नहीं, तीन नहीं, चार निशाने किए हमने। खाली बस खाली किए क्या हमने, खाली फंक्शनल ग्रुप को पहचाने और फंक्शनल ग्रुप के साथ हमने सफिक्स को याद करके रख लिया। बस वही रूल अप्लाई करना, वही पीडब्ल्यूएस, वही प्रीफिक्स, वही वर्ड रूट, वही सफिक्स, वही सफिक्स वन और सफिक्स टू, हाँ या ना। देखो कितना इजी है, अगर पढ़ोगे ना दिल से बच्चा, दिल से कनेक्ट होगे ना, दिल से पढ़ोगे ना, मन लगा के पढ़ोगे ना, तो हर एक चीज बोलते हैं ना इजी हो जाता है। देखो बच्चे है ना ऑर्गेनिक Chemistry में ना थोड़ा पीछे पीछे हटते हैं। मैं बता देता हूँ बच्चा क्यों हटते हैं पीछे पीछे, कुछ कुछ बच्चों की बात करो, मैं सभी की बात नहीं करो, नाराज मत होना। क्यों वो होते हैं पीछे? क्योंकि उनका बेसिक क्लियर नहीं होता है, उन्हें फंक्शनल ग्रुप पता नहीं होता है, उन्हें स्ट्रक्चर नहीं पता होता है, उन्हें रूल नहीं पता होता है, तो उन्हें फिर ये समझता ही नहीं है कि नेमिंग कहाँ से आया। तो नेमिंग आने के लिए तुम्हें प्रैक्टिस करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, सफिक्स, स्ट्रक्चर, फंक्शनल ग्रुप, समझ रहे हो? आया ना? Santosh sir की बातें माना करो, समझ रहे हो? जितना हार्ड वर्क करोगे उतना ग्लो करोगे, समझ लो। तो, तो बच्चा मेरे ख्याल से ये सभी को क्लियर हुआ होगा, आया ना? राइट, यस। तो हमने चारों फंक्शनल ग्रुप को कनेक्ट कर लिया, right. IUPAC nomenclature, right, aldehyde, acid, amide और ACYL CHLORIDE के हमने किया आईयूपैक, राइट। इसी साथ में हम इसके कॉमन नेम को, जिसे बोलते हैं trivial name, common name, right, इसको भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। अब इसमें याद क्या रखना है तुम्हें, जैसे वर्ड रूट में एक कार्बन को मैं एथप्रोप बोलते हैं, वहां पे यूज होता है आईयूपीएसी में, बट यहाँ पे ये सी वन के लिए यूज होगा फॉर्म। ध्यान दो बच्चा, याद कर लो। सी दो कार्बन के लिए ACID वर्ड आएगा, तीन कार्बन के लिए प्रोपियोन आएगा और चार के लिए क्या आएगा, ब्यूटाइल। क्या आएगा बच्चा, ब्यूटाइल। बट इस ब्यूटाइल में यहाँ पे क्या लगेगा, एन लगेगा, एन। याद है बच्चा, मैंने तुम्हारे को कॉमन नेम अल्केन में सिखाया है, एन, आइसो, नियो, वो यहाँ पे यूज में आएगा बच्चा। इसमें एन भी आएगा और इसमें आइसो भी आएगा, ध्यान में रखना, ठीक है। तो मैं एग्जांपल ऐड करूंगा, ब्यूटाइल में एन और आइसो दोनों चीजें आएंगे। उसी तरह से वैलर में आओगे तो यहाँ पे भी एन और आइसो आएगा, राइट। तो खैर, तो एक तीन कार्बन को हम प्रोपियोन बोलते हैं, चार को क्या बोलेंगे, ब्यूटाइल, और फाइव कार्बन को हम बोलेंगे वेलर। क्या बोलेंगे, वेलर। वापस से एक कार्बन फॉर्म, दो carbon acid, three is propione, four is butyl and five है बच्चा वेलर। क्या है, valer, right. But butyl valer में हम एन, आइसो, नियो ये सब यूज कर सकते हैं, बट ब्यूटाइल में बच्चा एन और आइसो ही चलेगा, समझो ना, क्योंकि नियो की शुरुआत होने के लिए ना पांच कार्बन तो चाहिए ही चाहिए, समझ रहे हो ना। तो खैर, तो चलते हैं आगे। यहाँ पे बच्चा एग्जाम्पल देखते हैं, ACYL CHLORIDE है, हाँ या ना, हाँ या ना। ये, अ, बोले तो ACID halide, yes और नो, वही फंक्शनल ग्रुप है। बट बच्चा इसमें हमें करना क्या है, जैसे कि सफिक्स, जो सफिक्स हमने जैसे कि फंक्शनल ग्रुप, अ, एल्डिहाइड के लिए अल आ रहा था, कार्बोक्सिलिक के ओइक ACID आ रहा था, ACYL CHLORIDE के लिए ऑयल क्लोराइड आ रहा था, राइट, AMIDE के लिए AMIDE आ रहा था। बट अब यहाँ पे एक छोटा सा चेंज करना है बच्चा, तुम देखोगे एल्डिहाइड है ना, तो बच्चा यहाँ पे पूरा का पूरा नाम चिपका दोगे, किसमें, ट्रिवियल नेम कॉमन नेम में एल्डिहाइड। और उसी तरह से कार्बोक्सिलिक ACID आएगा तो कार्बोक्सिलिक में क्या आता है, ओइक ACID आता है, ओइक ACID. तो ओइक ACID में से, समझ रहे मेरी बात, इसके ओ को आउट कर दो, ओ को आउट, ओ को आउट करते क्या बच जाएगा, एक ACID. क्या बच जाएगा बच्चा, एक ACID. और उसी तरह से यहाँ पे ऑयल था, क्या था, ऑयल क्लोराइड था बच्चा, हाँ या ना, तो ऑयल क्लोराइड में से मैंने क्या कर दिया, ओ को आउट कर दिया, तो बच्चा क्या, वाईएल क्लोराइड। और AMIDE की कहानी दोनों में सेम है वही, चाहे IUPAC में लिखो AMIDE, चाहे ट्रिवियल नेम कॉमन नेम में भी AMIDE ही चलेगा, समझ रहे हैं मेरी बात को, हाँ या ना, राइट। तो चलो अब इस, इस चीज को हम कनेक्ट कर देते हैं वही एग्जांपल में, राइट। तो बच्चा मेरे पास ये कंपाउंड है COCl, तो इसका सफिक्स होता है ऑयल क्लोराइड, बट यहाँ पे हम सफिक्स यूज नहीं करेंगे, उसके ओ को आउट कर देंगे, तो बचेगा इल क्लोराइड। क्या बचेगा, वाईएल क्लोराइड, यही बचेगा। और इसी को हम यहाँ पे लिखने वाले हैं आइल वाईएल क्लोराइड। बट अब तुम्हें पहचाना कि इस कंपाउंड में कार्बन कितना है, एक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉर्म। क्या लिखेंगे बच्चा, फॉर्म। और फॉर्म के आगे लगा दो, क्या लगा दोगे, फॉर्म के आगे लगा दो वाईएल क्लोराइड, और ये बन गया बच्चा फॉर्माइल क्लोराइड। क्या बन गया, फॉर्माइल क्लोराइड। उसी तरह से वापस सेकंड एग्जांपल में आओगे तो यहाँ पे कितने कार्बन है, दो है, तो हम इसे लिखेंगे ACID. और यहाँ पे तीन कार्बन है बच्चा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रोपियोन। और यहाँ पे चार कार्बन, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे मैं लगा दूंगा एन ब्यूटाइल, आया ना, एन ब्यूटाइल, यस और नो, अभी तो हमने बात किया था बच्चा, ये देखो एन ब्यूटाइल आया ना, राइट। तो यहाँ पे एन ब्यूटाइल हो गया, यस और नो। तो बच्चा तुम यहाँ पे अब इसके आगे क्या ऐड कर दोगे, इसके आगे सब जगह पे I L, Y L chloride आया ना, वाई एल क्लोराइड, ये बन गया ACYL CHLORIDE, ये बन गया प्रोपियोनिल क्लोराइड आया ना, और बच्चा ये बन गया एन ब्यूटाइल, ब्यूटारिल व्हाट क्लोराइड आया ना। देखा कितना आसान हो गया, हाँ सेम, खाली बोलते हैं ना एक रूल को हम फॉलो करते जा रहे हैं। तो बच्चा ये AMIDE है, अब AMIDE का भी ट्रिवियल नेम लिख लेते हैं हम, हाँ या ना, राइट। ये देखो बच्चा, यहाँ पे trivial name, common name amide के लिए वही सेम सीक्वेंस को फॉलो करेंगे बच्चा। आईयूपैक में मैथ एच चलेगा, कॉमन नेम में फॉर्म ACID चलेगा। तो यहाँ पे AMIDE के लिए क्या है बच्चा, वही नाम है छुपा हुआ है AMIDE का, AMIDE ही, हाँ या ना। ये तो सबसे आसान है बच्चा। तो हम यहाँ पे क्या ऐड कर देंगे, इस इक्वल, इस यहाँ पे इस एग्जांपल में इसके आगे हम ऐड कर देते हैं बच्चों, क्या ऐड कर देते हैं, ध्यान दो यहाँ पे, यहाँ पे एक कार्बन है, N S to है, C O N S two पहचान लिया, बस यहाँ पे लगा दो AMIDE, फॉर्मामाइड, यहाँ पे भी लगा दो ACID AMIDE, हाँ या ना, एसिटामाइड, दो कार्बन है, एक दो तीन, यहाँ पे क्या लग जाएगा, प्रोपेन AMIDE, और यहाँ पे लगा दो एन ब्यूटाइल AMIDE. देखा ये कितना आसान हो गया बच्चा, एन ब्यूटाइल AMIDE, हाँ या ना। देखा अलग अलग फंक्शनल ग्रुप में सेम सब चीजें वही चल रहा है। मेरी बात समझ रहे हो ना, आसान हो रहा है ना, मजा आ रहा है ना, अच्छा लग रहा है ना। देखा एक साथ हमने क्या किया, आईयूपैक भी कंप्लीट कर लिया इसका चार फंक्शनल ग्रुप का, और इसके साथ इसका कॉमन नेम भी हमने कनेक्ट कर लिया, हाँ या ना। तो अभी दो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, तो अभी दो बाकी है ना, कौन, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक ACID. चलो उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं, राइट। चलो तो अब ये तो फंक्शनल ग्रुप पता चल गया कौन सा है, एल्डिहाइड है, C double bond O H, हाँ या ना। तो अब इसका भी वही trivial name, common name, right, वही फॉर्म ACID. तो बच्चा देखो यहाँ पे ये चीजें तो फिक्स कर लो, जैसे कि एल्डिहाइड में IUPAC में हमने सफिक्स अल यूज किया था, बट ट्रिवियल कॉमन नेम में हम पूरा का पूरा एल्डिहाइड चिपका देंगे, राइट। और एक ACID तो पता है ओइक ACID से ही आया है, तो ओ को आउट कर दिया, और ऑयल क्लोराइड तो उसके ओ को आउट कर दिया, एल क्लोराइड हो गया, और यहाँ पे AMIDE तो सबसे सिंपल है। तो हमने ये, चलो आगे ये एग्जांपल में हम क्या चिपका देंगे, ये एल्डिहाइड है, C double bond O H, तो ये एक कार्बन है फॉर्म, तो फॉर्म के आगे हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, एल्डिहाइड, और ये बन जाएगा फॉर्मेल्डिहाइड। सुना होगा ये नाम, आया ना, फॉर्मेल्डिहाइड। अब यहाँ पे देखो ये एसिटल्डिहाइड क्या बन गया बच्चा, सेकंड वाला क्या है ये एसिटल्डिहाइड, तीसरा क्या है प्रोपियोन एल्डिहाइड, और यहाँ पे भी एन ब्यूटाइल क्या लगा दिया मैंने, एल्डिहाइड। देखा कितना आसान हो गया, एक कार्बन फॉर्मेल्डिहाइड, दो कार्बन एसिटल्डिहाइड, तीन कार्बन प्रोपियोन एल्डिहाइड, और चार को हम बोलते हैं एन ब्यूटाइल एल्डिहाइड, हाँ या ना, समझ रहे हो ना बात को, राइट। तो बच्चा ये है कार्बोक्सिलिक ACID, अब इसको भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। हाँ तो बच्चा कार्बोक्सिलिक ACID के लिए क्या है, यहाँ पे एक ACID है, तो बस कुछ करना नहीं है, वही कहानी, C double bond O H है, फॉर्म लिखा एक कार्बन को और यहाँ पे लगा दो एक ACID.
तो ये बन गया फॉर्मिक ACID. फिर यहाँ पे ACID है, यहाँ पे भी एक ACID लगा दो, तो ये बन गया बच्चा एसिडिक ACID, क्योंकि दो कार्बन है और यहाँ पे तीन कार्बन, तो यहाँ पे भी लगा दो एक ACID, ये बन गया प्रोपियोनिक ACID, आया ना। और ये चार कार्बन है बच्चा, तो यहाँ पे भी एक ACID लगा दो और ये बन गया एन ब्यूट्रिक ACID. समझ रहे हो ना, काफी आसान था ना, मजा आया? यस आया ना बच्चा। देखो कुछ नहीं कर रहा हूं मैं, खाली कार्बन काउंट कर रहा हूं, उसके साथ IUPAC के लिए सफिक्स यूज कर रहा हूं। मुझे हम इसमें फंक्शनल ग्रुप को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, राइट, यस और नो, और उसी रूल को फॉलो करते जा रहे हैं। और साथ में हमने कॉमन नेम भी कंप्लीट कर लिया, इसका ट्रिवियल नेम आया ना, तो उसमें भी फॉर्म ACID यही चल रहा था बस। तो बच्चा इसको प्रैक्टिस करो और भी निखर के आओगे और मजा आएगा। जितना स्ट्रांग होगा common name, IUPAC, structure draw करना, नाम भी याद रहेगा तो नाम के थ्रू भी तुम स्ट्रक्चर भी ड्रॉ करोगे, तो ये सब चीजें आना चाहिए, उतना ही स्ट्रांग तुम्हारा ऑर्गेनिक Chemistry होगा। समझ रहे हो ना मेरी बात को, आया ना? तो बच्चा सब लिखते रहो और प्रैक्टिस करते रहो और सेल्फ स्टडी करते रहो, डेली डेली पढ़ा करो बच्चा, जितना ज्यादा पढ़ाई करोगे उतना अच्छा है तुम्हारे लिए। मेरी बात समझ रहे हो? तो सेल्फ स्टडी होना बहुत जरूरी है और सेल्फ स्टडी में राइटिंग प्रैक्टिस बहुत जरूरी है बच्चा। इसको लिख लिख के प्रैक्टिस किया करो तो काफी स्ट्रांग हो जाओगे तुम लोग, समझ रहे हो? हाँ तो ठीक है, कहानी यहीं पे खत्म करूंगा बच्चा। अपना ध्यान रखना, पढ़ाई करते रहो और हेल्दी फूड खाया करो और हेल्दी रहा करो, समझ रहे हो ना? हाँ, और इसी तरह से प्यार है ना देते रहो, मुझे मजा आ रहा है। इसी तरह से मैं वीडियो बनाते रहूंगा और मैं ऐड करते रहूंगा, देखते रहो तुम और पढ़ते रहो, ठीक है? Thank you बच्चा।